इंडियन ब्रांड जैसे नॉइस, बोट, फायरबोल्ट, पीट्रॉन और टाइटन ये इंडियन smartwatch मार्केट को लीड कर रही हैं। और जो वेल स्टैब्लिश्ड ब्रांड्स हैं जैसे रियलमी, सैमसंग, शाओमी और वन प्लस, ये बजट वेरेबल सेगमेंट में पीछे छूट गई हैं। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, लेटेस्ट आईडीसी की रिपोर्ट कहती है। तो इसी मार्केट में एक नए इंडियन ब्रांड ने ले ली है entry which is called Sense. और ये क्लेम करता है कि ये 100% made in India smart watches, earphones और नेक बैंड्स बनाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस नए ब्रांड के प्रोडक्ट्स ट्राई किए जाएं। तो मेरे पास है Sens edyson 1 जो कि एक smartwatch है, और दूसरा है Sens Hendriks 1 जो कि एक वायरलेस TWS earbuds है। अब दोनों ही प्रोडक्ट्स काफ़ी रीजनेबली प्राइस्ड हैं और मैं इन दोनों को दो हफ्तों से यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं smartwatch की। फर्स्ट लुक में ही मुझे Sens edyson 1 बहुत अच्छी लगी। इसका लुक काफ़ी इंप्रेसिव है और मुझे डिज़ाइन भी अच्छा लगा। आपको स्क्वायर शेप डायल मिल जाएगा, एमोलेड डिस्प्ले ज़रूर नहीं मिलेगा, एलसीडी डिस्प्ले है, लेकिन ब्राइटनेस डिसेंट है। आपको 150 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस मिल जाएंगे, 1.7 इंच एलसीडी पैनल मिल जाएगा, जिंक अलॉय मेटल बॉडी मिल जाएगा with 1.7 inch LCD display with 150 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस। कनेक्टिविटी की बात करें तो आपको द फिट ऐप डाउनलोड करना होगा अपने फ़ोन में, ये बोथ एंड्रॉयड और आईफोन में अवेलेबल है। इसके बाद आप ब्लूटूथ से अपना smartwatch और फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हो। अब आप ये ऐप खोल के देखो कितनी सारी चीज़ें, सारे जितने भी फीचर्स है वॉच के, ये यहाँ पे आपको विजिबल होंगे। आप अपने फ़ोन के नोटिफिकेशंस भी यहाँ पे ट्रैक कर सकते हो और देख सकते हो कि कौन से कौन से ऐप्स के नोटिफिकेशंस आप smartwatch में रीड करना चाहते हो। You can also change watch faces, कितने सारे आपको वॉच फेसेस हैं। स्टेप्स भी ट्रैक कर सकते हो, sleep, heart rate, blood oxygen level and outdoor running. इसके अलावा सबसे इंटरेस्टिंग और कूल फीचर मैं बता दूं, आप smartwatch से एक सेल्फी भी ले सकते हो। वो कैसे? सिर्फ द फिट ऐप ओपन करना है, यहाँ पे शटर करके एक ऑप्शन दिखेगा, इसको खोल लो और यहाँ पे सेल्फी कैमरा मैंने ऑन कर लिया है। अब यहाँ पे डायरेक्टली देखो, यहाँ पे ऑप्शन आ गया है कैमरा का। इट्स लाइक अ ट्राइपॉड, जैसे मैंने अपना फ़ोन यहाँ पे प्लेस कर दिया और मैं अपने वॉच से सिर्फ टैप करूँगी और ये क्लिक हो जाएगा। See, it's so cool and so easy. इसके अलावा वॉच से डायरेक्टली कॉल्स भी रिसीव हो जाती हैं। ऑनेस्टली इस वॉच का माइक्रोफोन काफ़ी लाउड है और मुझे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई कॉल्स लेने में और इवन डायल करने में। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर है एक्चुअली, अगर आपके पास आपका फ़ोन अवेलेबल नहीं है या आपके पास नहीं है तो ये फीचर आपके बहुत काम आ सकता है। So overall Sens Edison 1 watch मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा। डिज़ाइन तो मुझे सबसे फैंटास्टिक लगा और जितने भी फीचर्स आपको एक बजट smartwatch में चाहिए होंगे वो सारे Sens edyson 1 प्रोवाइड करता है। और परफॉर्मेंस तो डिसेंट है, प्राइस भी काफ़ी अफोर्डेबल है। And since it's a new brand I don't want to complain much, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशंस हैं, क्योंकि इन्होंने पहले ही प्रोडक्ट में अपना काफ़ी इम्प्रेसिव डिवाइस लॉन्च किया है। तो अगर मैं सम अप करूं, अगर आपको 2000 में एक budget made in India smart watch चाहिए तो you can go for Sens Edyson 1। अब इसके smartwatch के बारे में तो काफ़ी सारी बातें हमने कर ली हैं। अब इसके Sens Hendriks 1 TWS earbuds के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये वायरलेस earbuds हैं और इनका मेटल बॉडी है, काफ़ी हैवी है एक्चुअली। अगर मेरी इमाम से लड़ाई होगी तो मैं उसको यही फेंक के मारने वाली हूँ अगली बार।
क्या बोला तूने?
तो यही फेंक के मारने वाली हूँ अगली बार।
एनीवे anyway, तो इसका मेटल बॉडी है और इसके earbuds भी काफ़ी थोड़े वियर्ड लुक हैं और डल और बोरिंग भी हैं। आप इनको कनेक्ट कर सकते हो ब्लूटूथ से डायरेक्टली, सेटअप में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट इनका लुक बहुत ज़्यादा डल है। क्योंकि क्या होता है ना, earbuds मोस्टली आप ये चाहते हो कि वो अच्छे लगे जब आप उनको पहनो, but they are not as great. रही साउंड क्वालिटी की बात, वो मुझे बहुत शार्प और श्रिल लगी और वॉल्यूम फुल पे भी सॉन्ग सुनने में तो कुछ मुझे ज़्यादा मज़ा नहीं आया, बहुत अनक्लियर साउंड आई। लो वॉल्यूम पे साउंड क्वालिटी ठीक है, बट उसका क्या फ़ायदा अगर आप वॉल्यूम नॉर्मल पे नहीं सुन सको। ओवरऑल इसका साउंड मुझे कुछ ज़्यादा खास नहीं लगा और I would not recommend these earbuds, क्योंकि मार्केट में और भी बहुत सारे वायरलेस earbuds हैं। अब तो काफ़ी सारे कंपनीज़, प्रीमियम ब्रांड्स ने भी अब अपने बजट वायरलेस earbuds लॉन्च कर दिए हैं। So I would not recommend this. Sense को थोड़ा वायरलेस earbuds में काम करने की ज़रूरत है, लेकिन smartwatch इन्होंने काफ़ी इंप्रेसिव प्रोडक्ट निकाला है, so I don't want to complain much. So ये दोनों ही प्रोडक्ट्स अमेजोन पे आपको मिल जाएंगे। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा एंड डू यू थिंक ये नया ब्रांड और वेल स्टैब्लिश ब्रांड्स को टक्कर दे पाएगा। And like always keep following Fiiber for more such cool tech videos.